विंटर्स का मतलब होता है धेर सारी फ्रेश सबजिया और साग तो आज यहां मैं लेकर आई हूँ आपके लिए पालक का पराथा जो की बनेगा पालक के हरे भरे बिल्कुल फ्रेश साग से तो चलिए बढ़ते हैं रेसिपीर के तरफ हेलो व्यूवर्स वेलकम टू हार अन्सोल चैनल आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे अच्छा अच्छा खाना बना कर खा रहे होंगे तो चलिए देख लेते हैं ये पराथा मैंने कैसे बनाए पराथा बनाने के लिए सबसे पहले आपको पालक को ब्लांच करना होगा ब्लांच का मतलब होता है खोलते हुए पानी में किसी को थोड़ी देट के लिए पकाना और फिर उससे निकालें तो यहां पे हम क्या करें पानी में हमने नमक डाले और इसमें पालग डाल रहे हैं दो मिनिट के लिए हम इसे पानी में ढखकотр प के लिए यहां एक टोरी पालक निकला है इसे हम थोड़ी ठंडा होने के बाद इसमें हम दे रहे आधा इन जितना अधरक और तीन मिर्ची अब हम इसका प्यूरे बना लेंगे आप मिक्सी में इसको अच्छे से पेस्ट बना लीजिए ग्राइंड कर लीजिए अगर आपको व आपको वीडियो को लाइक जरूर करें अब हम एक बड़े से पराथ में पेस्ट को डाल देंगे इसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग मैं पतंजली की बांधनी हींग यूज कर रहे हूं एक चमच जितनी होगी चोटी चमच और इसमें मैं डाल रहा हूं एक बड़ी चमच अब अनुमान से आप इसमें आटा डालिए जितने में इसका अच्छा सा एक सौप्ट डो तयार हो सके पहले आप थोड़ा सा आटा डालिए और इसमें एक चमच नमक भी डालिए ताकि वो टेस्ट पर करा रहे क्योंकि हमने जो पालत उबालते वक नमक डाला था वो तो पान अच्छा से नमक की जरुवत है इसलिए मैंने यहां पर एक चमच इसमें नमक डाला थोड़ा थोड़ा करके आटा एड़ करिए और उसे मिक्स करते जाए अच्छा से डो बनाने के लिए मैं यहां थोड़ा थोड़ा आटा यूज कर रहे हूं एक बॉल पालक ब्लांच करन मेरा डो अच्छा तयार हो गया है अभी नर्म हो गया है और मैं इसे थोड़े तेर के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ दूँगी मैंने 15 मिंट रेस्ट दिया था आटे को और उसके बाद में इसकी लूईया निकाल रहे हूं इतने से आटे में मतलब पॉने तीन कप आटे में मेरे यहां पर 12-13 लूई निकली है थोड़े बड़े बड़े लूई काटे है क्योंकि हम इसका पराठा बनाएंगे तो पहले ह हम इसे थोड़ा रोटी से थोड़ा मोटा हमें बेलना है आप चाहे तो यह से चार फोल्ड में बना सकते तीन फोल्ड वाला भी पराठा बना सकते हूं मैं यहां पर सिंपल रहे हूं मैं बस इसे रोटी की तरह बना ले रहे हूं पर इतना पतला नहीं रोटी की जितना पत बहुत सारे मिल जाएंगे जो कि आप डेली बना सकते हो डेली खा सकते हो और बहुत ही हेल्दी रेसिपीज आपको मिलेंगे तो पहले हम यहाँ पे गरवा को कर लेंगे उसके बाद इसमें रोटी को सूखा सेख लेंगे ताकि हम इससे बाद में पराठा बना सके तो पहले हम से सूखा स्थेख लेए मैं हमेशा जब भी पराठा बनाती हूं at least 2 पराठा में एक साथ सेखती उससे क्या होता है अवर अच्छ से पकता है और जब भी आप पराठा बनाए तो तेल, आपको पराठे पे नहीं लगाना है, अब तव तो तेल को डालिए, तेल को थोड़ा tremendous अजिए उसके बाद आप पराठे को सेक्खे, इससे क्या होगा आपको तेल तिल अपने आप फैल जायेगा और बोहने ही क्रिस्पी तिची प्राठे आपके निकलींगे बहुत ही अच्छे से आपके पड поговор Allरी आपको तैल और परेबस की जवोट्ष नहीं पड़ेगि कोई जुन जट नहीं रहा और आप तो अच्छे से चित्याना तक मैंने अपना पराथा सेक लिया है तो आप भी ऐसे ही रेसिपीज बनाईए अपने गढ़वालों को खिलाईए और मानिए यह बहुत ही हेल्दी है इसमें बहुत सारा आईरन है और बहुत ही अच्छा है तो मैंने यह पराथा डाल के साथ सर्फ किया है बेसिक सा प्लेन डाल है अगर आपको मेरी चटनी की रेसिपीस चाहिए तो मैं आई बटन पर दे दूंगे आपको यह चटनी के साथ आप सवार्व कर सकती है अचार के साथ भी सर्फ कर से कोई दाल कोई सब्सी सब के साथ यह पराठा चल जाता है एक बस बस जरू ट्रॉट करके देखे तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए हैपी रहिए है नादी रहिए और और चानल के साथ नए नए रहां के लिए थैंक यू बाई बाई